नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RKM Study Centre पे। तो दोस्तों, ये हमारा Jharkhand B.Ed entrance exam के लिए टीचिंग एप्टीट्यूड का क्लास नंबर 18 है और आज के इस क्लास में हम लोग आपका टीचिंग एप्टीट्यूड का तीसरा जो चैप्टर है शिक्षण पेशा के प्रति दृष्टिकोण, इसका हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। और यहाँ पे आपका हम तीन टॉपिक के बारे में जानेंगे। सबसे पहले जानेंगे कि शिक्षण की परिभाषा के बारे में, प्रमुख विद्वानों के द्वारा जो है वो शिक्षण की अपनी अपनी परिभाषाएं दी गई है, उनके बारे में यहाँ पे जानेंगे। दूसरा जो बात है वो है यहाँ पे हम लोग अच्छे शिक्षण की विशेषताएं के बारे में जानेंगे और तीसरा हम लोग यहाँ पे शिक्षण के सूत्र के बारे में जानने वाले हैं। तो ये तीनों चीज़ इस चैप्टर में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और इन्हीं तीनों चीज़ों के बारे में हम आज के इस वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग का ये जो तीसरा चैप्टर है ये भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा आपके एग्जाम के लिए। उसके बाद हम लोग इसके नेक्स्ट के क्लास में इससे रिलेटेड सभी एमसीक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। यानी कि तीसरा जो चैप्टर है आपका शिक्षण पेशा के दृष्टिकोण, ठीक है, शिक्षण पेशा के प्रति दृष्टिकोण, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनते हैं उनको नेक्स्ट क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इस क्लास को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको जो है एग्जाम में कोई भी प्रश्न छूट ना सके अगर इस चैप्टर से जो है वो क्वेश्चन आए तो। तो सबसे पहले देखिए हम लोग जानते हैं शिक्षण परिभाषाएं के बारे में। शिक्षा के अर्थ और स्वरूप को भली भांति समझने के लिए यह आवश्यक है कि उसकी कुछ परिभाषाओं का अवलोकन कर लिया जाए, यानी कि आपको जो है यहाँ पे देखना है कि कौन-कौन सा परिभाषा दिया गया है। तो योकम और सिम्पसन के शब्दों में, ठीक है, एक विद्वान का नाम है आपका योकम और सिम्पसन के शब्दों में, शिक्षण वह साधन है जिसके द्वारा समूह के अनुभवी सदस्य अपरिपक्व और लघु सदस्यों के जीवन के साथ समायोजन करने में मार्गदर्शन करते हैं, ठीक है। यानी कि शिक्षण वह साधन है, शिक्षण का कहने का मतलब हुआ टीचिंग, ठीक है, टीचिंग, जिसके द्वारा समूह के अनुभवी सदस्य अपरिपक्व यानी कि इमेच्योर और लघु सदस्यों के जीवन के साथ समायोजन करने में मार्गदर्शन करते हैं। तो ये आपका स्टेटमेंट है, एज it is आपको यहाँ पे इस चीज़ को याद कर लेना है, ठीक है। ये आपका योकम और सिम्पसन का कहना था। दूसरा जो यहाँ पे नाम है वो है आपका क्लार्क। क्लार्क के अनुसार, ठीक है, क्लार्क के मतानुसार विद्यार्थियों के व्यवहार में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया ही शिक्षण है। पूछा जा सकता है दोस्तों कि विद्यार्थियों के व्यवहार में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया ही शिक्षण है, यह कथन किसका है? तो क्लार्क का। Teaching is an activity to produce change in students behaviour, ठीक है, इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स के लिए इंग्लिश भी यहाँ पे दे रखा है।
यहाँ पर क्लार्क ने व्यवहार परिवर्तन को महत्व दिया है, ठीक है, यहाँ पर क्लार्क ने व्यवहार परिवर्तन को महत्व दिया है। तीसरा है ओइनिल स्मिथ, ठीक है, ओइनिल स्मिथ, इन्होंने कहा है कि एक स्थान पर कहा है कि शिक्षण क्रियाओं का वह समूह है जो बालकों को, बालक को सीखने के लिए प्रेरित करता है। शिक्षण जो है वो क्रियाओं का वह समूह है जो बालक को सीखने के लिए प्रेरित करता है, ये आपका ओइनिल स्मिथ का कहना है। चौथा है आपका जॉन ब्रूबेकर के कथानुसार, जॉन ब्रूबेकर के कथानुसार शिक्षण है मार्ग में आने वाली बाधाओं पर विजय प्राप्त करके सीखने को प्रेरित करना, ठीक है। इन्होंने शिक्षण का डेफिनेशन अपने शब्दों में दिया है। इन्होंने कहा कि मार्ग में आने वाले जितने भी बाधाएं हैं पर विजय प्राप्त करके सीखने को प्रेरित करना आपका शिक्षण कहलाएगा, ठीक है, जॉन ब्रूबेकर का कहना है। इस कथन में ब्रूबेकर ने शिक्षण को मार्ग में आने वाली बाधाओं को पार करना बतलाया है, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका गेग के विचार अनुसार। गेग आपका एक विद्वान का नाम है, या आप कह सकते हो कि एक साइकोलॉजी, साइकोलॉजिस्ट का नाम है, मनोवैज्ञानिक का नाम है। शिक्षण पारस्परिक प्रभावों का स्वरूप है। इसका उद्देश्य है अन्य व्यक्ति के व्यवहार क्षमताओं को परिवर्तित करना, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है कि अन्य व्यक्ति की व्यवहार क्षमताओं को प्रेरित करना, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है। जो इन्वर्टेड कॉमा के अंतर्गत है, जितना भी आया है सभी को आपको यहाँ पे याद करना है, ठीक है। ये पूरा आपका एक स्टेटमेंट है। शिक्षण पारस्परिक प्रभावों का स्वरूप है, इसका उद्देश्य है अन्य व्यक्ति की व्यवहार क्षमताओं को परिवर्तित करना, ठीक है, ये गेग का अनुसार। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे टोटल छह पॉइंट है। यहाँ कहा गया है कि जब अध्यापक और विद्यार्थी एक दूसरे से संपर्क में आते हैं तो परस्पर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। प्रभावित करने की यह प्रक्रिया उनकी व्यवहार क्षमता में परिवर्तन लाती है, ठीक है। तो ये यहाँ पे उसका मतलब दे रखा है। लास्ट आपका है एडमंड एमिडन, ठीक है, एडमंड एमिडन। थोड़ा सा आपको याद करने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये सब जो है वो विदेशी वैज्ञानिकों का नाम है, विद्वानों का नाम है, राइट। तो यहाँ पे सबका नाम जो है वो थोड़ा सा कठिन आपको लग सकता है। शिक्षण को एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया कह सकते हैं। यह अंतःक्रिया अध्यापक और विद्यार्थी के मध्य होती है। इसका प्रयोजन है कक्षागत परिस्थितियों में वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करना। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ, तो यहाँ पर शिक्षण को अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया कहा गया है, ठीक है। उपयुक्त आधार पर कह सकते हैं कि शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो समाज में रहकर संपन्न होती है। इसमें समाज के विभिन्न घटकों में परस्पर अंतःक्रिया होती है। शिक्षा की इस प्रक्रिया को कई तत्व यथा संस्कृति, सामाजिक मूल्य, शिक्षा संबंधी उद्देश्य और प्रशासन की नीतियां आदि प्रभावित करते हैं, ठीक है।
तो आपको यहाँ पे ज़्यादा चीज़ें नहीं, बस इन छह चीज़ों का स्टेटमेंट याद रख लीजिएगा। छह जो विद्वान हैं इनके द्वारा टीचिंग का अपना डिफिनेशन दिया गया है, इन्हें याद कर लीजिएगा। अब हम लोग जानते हैं अच्छे शिक्षण की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड टीचिंग, ठीक है। अच्छे शिक्षण की विशेषताओं के संबंध में निम्नलिखित बातें कही जा सकती है। अच्छे शिक्षण में सहानुभूति का भाव होता है, अच्छे शिक्षण सहयोगी होता है, अच्छा शिक्षण लोकतंत्रवादी होता है, अच्छा शिक्षण सुझावात्मक होता है, सुझावात्मक, ठीक है। अच्छा शिक्षण सीखने में समुचित ढंग से मार्गदर्शन करता है, अच्छा शिक्षण आत्मविश्वास उत्पन्न करता है, ठीक है। गुड टीचिंग जो है वो आपको आत्मविश्वास उत्पन्न करेगा। अच्छा शिक्षण समस्याओं का निदान करता है, अच्छा शिक्षण उपचारात्मक होता है, वह समस्याओं का समाधान करता है। अच्छा शिक्षण रुचियों और संवेगों का विकास करता है। अच्छा शिक्षण बालकों के अनुभवों को मान्यता देता है। उसके बाद है अच्छा शिक्षण अध्यापकों के अनुभवों को मान्यता देता है। अच्छा शिक्षण प्रेरणादायी और प्रोत्साहित करने वाला होता है, ठीक है। अच्छा शिक्षण सुनियोजित होता है। उसके बाद है आपका अच्छे शिक्षण में समस्त क्रियाओं की पृष्ठभूमि मनोवैज्ञानिक होती है। अच्छे शिक्षण एक कौशल कौशलात्मक प्रक्रिया है। और लास्ट है आपका अच्छा शिक्षण ज्ञान का संवर्धन करती है, यानी कि विकास करती है, ज्ञान के विकास में सहायता देती है और ज्ञान का मूल्यांकन करती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट विशेषताएं थी कक्षा अच्छे शिक्षण के प्रति, ओके। तो ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी ये सब आपको यहाँ पे काम नहीं आएगा। जब आप सेमेस्टर का एग्जाम दोगे, बीएड में एडमिशन कराओगे, तब आपको ये सब चीज़ें जो है वो एज it is देखना होता है क्वेश्चन में। आपको बस यहाँ पे ध्यान में रखना है कि अच्छे शिक्षण के क्या-क्या गुण हैं, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न बनता है कि अच्छा शिक्षण आपका निम्नलिखित में से कौन क्या होता है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गुड टीचिंग जो है वो क्या होता है, तो आपको चार ऑप्शन देखने को मिल सकता है, लोकतंत्रवादी, उसके बाद प्रजातंत्रवादी, इस टाइप का कुछ कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टिक करना होगा। तो ये सब बेकार मत समझिएगा, यहाँ पे भी ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ओके। अब हम लोग लास्ट देखते हैं शिक्षण के सूत्र यानी कि मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग। शिक्षण कार्य सरल हो, सुबोध हो, स्पष्ट हो और आकर्षक हो, इसके लिए कुछ शिक्षण सूत्रों, सूत्रों का उल्लेख किया जाता है। पहला है ज्ञात से अज्ञात की ओर, फ्रॉम नॉन टू अननोन। बालकों को जो नया ज्ञान दिया जाए वह उनके पूर्व ज्ञान पर आधारित होना चाहिए, ठीक है। शिक्षण के सूत्र है आपका ज्ञात से अज्ञात की ओर। इसका मतलब हुआ कि बालकों को जो नया ज्ञान दिया जाए वह उनके पूर्व ज्ञान पर आधारित होना चाहिए, तभी उन्हें जो है वो, वो चीज़ें समझ में आएगी। दूसरा है स्थूल से सूक्ष्म की ओर, ठीक है, फ्रॉम कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट। स्थूल वस्तु का ज्ञान कराकर बालकों को सूक्ष्म बातें बतलाई जाए, ठीक है, स्थूल वस्तु का ज्ञान कराकर बालकों को जो सूक्ष्म बातें बतलाई जाए। तीसरा है दोस्तों आपका सुगम से कठिन की ओर, सुगम से कठिन की ओर, फ्रॉम इजी टू डिफिकल्ट। पहले बालकों को सुगम पाठ पढ़ाने चाहिए, उसके बाद कठिन पाठों को लिया जाए, ठीक है। तो ये एक टेक्निक है कि कैसे जो है वो आप बालकों को पढ़ाएंगे। जब आप टीचर बनोगे तो आपको ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी होगी। ये आप नहीं करोगे कि सबसे पहले आप उनके सामने कठिन पाठों को रख दोगे, कठिन चैप्टर को रख दोगे और उसके बाद जो है वो आसान चीज़ों को बताओगे, ऐसा नहीं होता है। सबसे पहले आसान चीज़ें बतानी होती है, फिर उसके बाद धीरे धीरे जो है वो लेवल को हाई किया जाता है। चौथा है आपका प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर, फ्रॉम डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट और सीन टू अनसीन। बालक में जो वस्तु देखी है, बालक ने जो वस्तु देखी है पहले उसके बारे में बतलाया जाए, फिर अनदेखी वस्तु के चर्चा की जा सकती है। पांचवा है विशेष से सामान्य की ओर, फ्रॉम स्पेसिफिक टू जनरल। पहले छात्रों के सामने विशिष्ट उदाहरण रखे जाएं, फिर नियम निकलवाए जाएं। छठा है दोस्तों अनिश्चित से निश्चित की ओर, फ्रॉम इनडिफिनिट टू डिफिनिट, ठीक है, फ्रॉम इनडिफिनिट टू डिफिनिट। पहले बालक का ज्ञान अनिश्चित और अस्पष्ट होता है, अध्यापक द्वारा स्पष्ट कर निश्चित दिशा देनी चाहिए। उदाहरण स्वरूप किसी भौगोलिक प्रदेश या ऐतिहासिक घटना के संबंध में बालक का ज्ञान अस्पष्ट होता है, अध्यापक उनसे संबंधित विभिन्न बातें बतलाकर उसके ज्ञान को निश्चित दिशा दे सकता है। पूर्ण से अंश की ओर, ठीक है, पूर्ण से अंश की ओर। बालक पहले पहल पूर्ण रूप से सोचता है, वस्तुओं के बारे में उसके विचार खंडों में नहीं होते, ठीक है, वस्तुओं के बारे में उसके विचार खंडों में नहीं होते। उसने हाथी देखा, वह पूर्ण हाथी के बारे में सोचता है, उसके अंशों के बारे में नहीं। उसने लोहे की अलमारी देखी, वह पूरी अलमारी के बारे में ही विचार करता है, उसके खंडों के बारे में नहीं। इसीलिए पहले बालक को पूरी बात बताई जाए, तत्पश्चात उसके भागों की चर्चा की जाए। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि पूर्ण से अंश की ओर, बालक को अगर किसी भी चीज़ के बारे में बताया जा रहा है, ठीक है, तो आप कोशिश कीजिए कि उसको जो है पहले पूरी बात बताई जाए, उसके बाद जो है वो आप उसके छोटे-छोटे चीज़ों को बताएं, ठीक है, ये ज़रूरी है। और इसमें जो है वो साधारण भाषा का उपयोग किया गया है, आप आसानी से पढ़ के जो है वो समझ सकते हो। आठवां है दोस्तों विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, फ्रॉम एनालिसिस टू सिंथेसिस। बालक को संपूर्ण ज्ञान देने के बाद वस्तु के अंगों की चर्चा की जाए, तत्पश्चात उस वस्तु के अंगों में सामंजस्य स्थापित कर फिर संपूर्ण वस्तु की ओर जाना चाहिए। इससे बालक के ज्ञान को तर्कपूर्ण बनाया जाए, ठीक है। नौवां है आगमन और निगमन की ओर, आगमन से निगमन की ओर, फ्रॉम डिडक्शन टू इंडक्शन। पढ़ाने की दो विधियां हैं, एक निगमन विधि और दूसरा आगमन विधि। ये आपको इंपॉर्टेंट है। पढ़ाने की कितने विधियां होती है? दो विधियां होती हैं, निगमन विधि और दूसरा होता है आगमन विधि। निगमन विधि यानी कि डिडक्टिव मेथड क्या होता है, इसमें पहले नियम बताए जाते हैं, फिर उदाहरण देकर उसे समझाए जाते हैं। आगमन विधि क्या होता है दोस्तों, यह सर्वप्रथम उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं, फिर इन उदाहरणों के आधार पर नियम या सिद्धांत विकसित किए जाते हैं, यानी कि निगमन विधि का जस्ट अपोजिट। इन दोनों विधियों में आगमन विधि श्रेष्ठ है। ये भी पूछा जा सकता है कि पढ़ाने की दो जो विधियां हैं उनमें से श्रेष्ठ कौन सा है, तो आपका जो है वो आगमन विधि श्रेष्ठ है, क्योंकि विद्यार्थी स्वयं उदाहरणों पर विचार करते हैं और स्वयं ही कोई नियम विकसित करते हैं। इस विधि में बालक मानसिक रूप से सक्रिय रहते हैं और उनकी सीखने की क्रिया अधिक प्रभावयुक्त हो जाती है। तो यहाँ पे हम लोगों ने दोस्तों देखा तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। सबसे पहले जाना कि शिक्षण की कुछ इंपॉर्टेंट डिफिनेशन, उसके बाद अच्छे शिक्षण की विशेषताएं, और फिर हम लोगों ने जाना शिक्षण के सूत्र। तो यही तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको शिक्षण पेशा के प्रति दृष्टिकोण इन चैप्टर में पढ़ना था, ठीक है। तो I hope कि आपको क्लास समझ में आया होगा, वीडियो पसंद में आई होगी, ठीक है। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और डेली क्लास आपका भी कराया जा रहा है, अब जो है वो एग्जाम आपका नज़दीक है, तो अब हम कोशिश करेंगे कि जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो, है सबसे पहले उनको यहाँ पे कवर कराया जाए। उसके बाद हम लोग जल्द से जल्द जो है वो इसका एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करेंगे। कल के क्लास में हम लोग जो है वो इस चैप्टर का, आपका जो चैप्टर थर्ड है, इससे रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो क-, कल का क्लास जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसे जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। चैनल में अगर आप लोग नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और इसका Pdf जो है वो आपको टेलीग्राम चैनल में देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।